हेलो बच्चों, <clears throat> आज की वीडियो में आपका फिर स्वागत है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं प्रश्नावली 3.5। प्रश्नावली में रेखीय समीकरण को हल करने का एक तरीका है वज्रगुणन विधि, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। और हमारे पास इक्वेशन है ये A one X B one Y plus C one is equal to zero और A two X B two Y plus C two is equal to zero, ठीक है। अब इसके लिए जो कंडीशन है वो ये होगी A one upon A two not equal to B one upon B two. केवल इसी कंडीशन में हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई से हल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा कोई और कंडीशन आएगी तो हल नहीं कर सकते हम, ठीक है। तरीका क्या हल करने का, ऐसे लिख लें आप, एक्स यहाँ लिख लो वाई और यहाँ पर वन। एक्स नीचे लिख लो बी वन बी टू, फिर सी वन सी टू, उसके बाद लिखेंगे ए वन ए टू और बी वन बी टू, ठीक है। यानी बी वन बी टू से स्टार्ट करना है और फिनिश करना है आपको बी वन बी टू पर ही फिनिश करना है। हम्म। तो क्या करेंगे, एक्स अपॉन इसकी मल्टीप्लाई इधर करो माइनस दिस, यानी B one C two minus C one B two, और वाई अपॉन इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई इसमें करेंगे C one A two minus A one C two, और वन अपॉन इसकी मल्टीप्लाई इसमें करो A one B two minus B one A two. इस तरह से। अब इसका कंपेयर इससे करेंगे हम तो एक्स वैल्यू मिल जाएगी हमें ये B one C two minus C one B two upon A one B two minus B one A two, ऐसे ही वाई मिलेगा। हम्म, इसको ऊपर ले जाओ, C one A two minus A one C two divide by वही A one B two minus B one A two, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है इसका, ठीक है। लेकिन हमें डायरेक्ट शुरुआत यहीं से करनी है इसमें। अब जैसे प्रश्नावली 3.5 है, इसका क्वेश्चन नंबर 1 ने कहा भाई वज्रगुणन विधि से इसको हल करो, ठीक है। पहला सवाल है x minus three Y minus three is equal to zero और three X minus nine Y minus two is equal to zero. तो पहले कंपेयर करो आप, A one upon A two क्या मिला यहाँ पर, वन अपॉन थ्री और b one upon b two क्या है देखो, minus three upon minus nine, यानी वन अपॉन थ्री, यानी ये कंडीशन फेल हो रही है। हम्म तो इसको हम वज्रगुणन विधि से हल नहीं कर सकते। यहाँ पर a one upon a two is equal to b one upon b two है, तो इसको वज्रगुणन विधि से हल नहीं किया जा सकता, ठीक है, तो इसको छोड़ देंगे हम। हम्म अब इसका सेकंड पार्ट देखो, two x plus y is equal to five और दूसरा है three x plus two y is equal to eight. इसको ऐसे लिख लो, two x plus y minus five is equal to zero और three x plus two y minus eight is equal to zero. अब देखो यहाँ पर a one upon a two क्या है, टू अपॉन थ्री, और b one upon b two क्या है यहाँ पर, वन अपॉन टू। देखो वन अपॉन टू इक्वल नहीं है, a one upon eight not equal to b one upon b two. तो इसको वज्रगुणन विधि से हल कर सकते हैं हम, ठीक है। तो कैसे हल करेंगे, लिख लो यहाँ पर x, यहाँ y और यहाँ पर वन। तो x के नीचे x का ऑप्शन छोड़ दो, y के क्वेश्चन लिख लो, one two minus five minus eight, two और थ्री और वन टू पे इसको फिनिश करना है, ठीक है। अब इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हम, इसकी मल्टीप्लाई इधर माइनस दिस, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, इसको माइनस कर देंगे और इसकी मल्टीप्लाई इधर, तो क्या मिलेगा एक्स वैल्यू, इसकी मल्टीप्लाई इसमें अगर वन इंटू माइनस एट, ये first bracket minus two into minus five, y upon minus five into three, फिर माइनस साइन बीच में minus eight into two, one upon two into two minus three into one, ठीक है। अब तो एक्स अपॉन, अब देखो one into minus eight minus eight और two into minus five minus ten, बाहर माइनस साइन है तो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस टेन हो जाएगा ये, y upon minus five into three minus fifteen और माइनस एट इंटू टू और बाहर माइनस साइन होगा प्लस का सिक्सटीन और वन अपॉन टू टू या फोर माइनस वन।
तो x upon ten minus eight two हो गया, वाई अपॉन वन और one upon four minus three one. अब इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो एक्स मिल गया टू इंटू वन टू और वाई मिल गया वन इंटू वन वन। तो एक्स की वैल्यू टू और वाई की वैल्यू वन, ठीक है। तो ये सॉल्व होता है इस तरह से। एक्स की वैल्यू टू और वाई की वैल्यू वन। अरे देखो इसको चेक कर सकते हो यहाँ पर, देखो टू टू या four plus one, five minus five zero, correct है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू ही है, ये कहता है कि ए और बी के किन मानों के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। हम्म, समीकरण है यह है two x plus three y is equal to seven और a minus b x plus a plus b y is equal to three a plus b minus two. इसके अपरिमित हल हैं के अपरिमित हल हैं। तो ए बी का मान याद करना है, ठीक है। तो किसी क्या कंडीशन क्या इसके लिए है ना, इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए कंडीशन है इसकी a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. A one क्या है two, two upon a minus b, three upon a plus b और seven upon three a plus b minus two, ठीक है। अब इन दोनों की कर लो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्या मिलेगा three a minus three b two a plus two b. Two a को उधर ले आओ, three a minus two a a, इसको उधर ले जाओ, three b plus two b five b. ऐसे इसी करो तिरछे गुणा, seven a plus seven b is equal to three three या nine a plus three b minus six. Seven a minus nine a minus two a, इसको ले जाओ three b minus seven b minus four b minus six, minus two से डिवाइड करो इसको तो इससे मिलेगा a is equal to two b plus three. अब एक इक्वेशन मेरे पास ये है और एक ये, इन दोनों सॉल्व करना तो ए की वैल्यू फाइव बी यहाँ पुट कर दो तो क्या मिलेगा, five b is equal to two b plus three. इधर चांस कर दो इसको transfer, five b minus two b three b is equal to three और बी की वैल्यू मिल गई वन, और बी की वैल्यू वन पुट कर दो इस समीकरण में, ठीक है। तो ये क्या मिलेगा, five into one is equal to five, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज में एक क्वेश्चन तो आपका इस टाइप से आएगा, डायरेक्ट आएगा कि क्रॉस मल्टीप्लाई से सॉल्व करो समीकरण को, या एक इस टाइप का आएगा, ठीक है, जिसमें ए बी के मान निकालने होंगे या के का मान निकालना होगा, ठीक है। अब इसकी हम एक दो वर्ड प्रॉब्लम करेंगे, वर्ड प्रॉब्लम करते हैं इसकी। क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छा जी, ये एक पहला क्वेश्चन है, छात्रावास के मासिक व्यय का एक भाग नियत है तथा बाकी इस पर निर्भर करता है कि छात्र ने कितने दिन भोजन लिया। ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं पहले एक्सरसाइज में, उसके बाद भिन्न वाला ये भी हम कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं, क्वेश्चन का थर्ड पार्ट। यश ने एक परीक्षा में चालीस अंक अर्जित किए, जबकि उसको प्रत्येक सही उत्तर पर तीन अंक मिले और गलत पर एक अंक की कटौती की गई। यदि सही उत्तर पर चार अंक मिलते और गलत उत्तर पर दो अंक की कटौती होती तो उसको पचास अंक मिलते। परीक्षा में कुल कितने प्रश्न थे? ठीक है, परीक्षा में कुल कितने प्रश्न थे? हम्म, तो इसमें हम मान लेते माना उसने जो सही उत्तर दिए वो एक्स हैं, माना सही उत्तरों की संख्या बराबर एक्स, ठीक है, सही उत्तरों की संख्या बराबर एक्स और गलत उत्तरों की संख्या बराबर वाई है। हम्म तो पहला प्रश्न क्या है इसमें, चालीस अंक मिले जबकि प्रत्येक सही उत्तर पर तीन अंक और गलत पर एक कटा, तो सही पर तीन मिले और एक्स उसने अटेम्प्ट किए तो कितने मिले इसको? देखो फर्स्ट कंडीशन, प्रथम शर्त, शर्तानुसार तो सही में मिलेंगे उसको थ्री एक्स और गलत पर कटौती हो जाएगी वन वाई की, तो कटौती माइनस हो जाएगी इसमें से three x minus y is equal to forty. ये मिली पहली समीकरण। और सेकंड कंडीशन क्या है, चार अंक मिल रहे हैं इसको सही पर, तो एक्स पे कितने अंक मिलेंगे इसको, चार एक्स, और दो की कटौती होगी एक सवाल पे, ठीक है। तो वाई पे कितनी कटौती हो जाएगी, टू वाई की, तो four x minus two y minus होगा और उसको मिले फिफ्टी। अब इन दोनों को हल करना है तो बहुत आसान है, three x minus y is equal to forty, और इस समीकरण को दो से भाग करो इसको, है ना, तो क्या मिलेगा, दो x minus y is equal to twenty five. अब सीधा माइनस कर दो इनको, माइनस प्लस माइनस, ये cancel, three x minus two x हो गया x, forty minus twenty five fifteen. अब एक्स वैल्यू फिफ्टीन पुट कर दो यहाँ पर, तो क्या मिलेगा, three into fifteen minus y is equal to forty, forty five minus forty is equal to y, और वाई मिल गया फाइव, ठीक है। तो एक्स फिफ्टीन है और वाई है फाइव, तो इसमें कुल जो प्रश्नों की संख्या है वो क्या हो जाती है, तो प्रश्नों की संख्या हो गई x plus y, fifteen plus five is equal to twenty, ठीक है, ओके। अब एक सवाल करते हैं हम, ये स्पीड टाइम वाला सवाल है, क्वेश्चन नंबर इसी का फोर्थ पार्ट है, क्वेश्चन नंबर फोर का फोर्थ पार्ट। एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी सौ किलोमीटर की दूरी पर हैं, ए और बी, ये दूरी है सौ किलोमीटर। हम्म, एक कार ए से चलती है, दूसरी बी से चलती है, एक ही समय पर चलती है। यदि ये कारें भिन्न चालों से चलती हैं, एक ही दिशा में चलती हैं तो पाँच घंटे बाद मिलती हैं, और एक दूसरी की ओर चलती हैं तो एक घंटे बाद मिलती हैं। दोनों कारों की चाल ज्ञात करो। माना इसकी चाल है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और इसकी है वाई किलोमीटर प्रति घंटा। हम्म, तो प्रथम शर्तानुसार अगर वो चलती हैं एक ही दिशा में, मतलब एक ही दिशा में चलती हैं ना, एक्स की दिशा भी यही है और वाई की दिशा भी यही है, ठीक है। तो दूरी क्या होती है, चाल गुणा समय, और वो मिलती है पाँच घंटे में। तो पहली कार कितना तय करेगी पाँच घंटे में? पाँच एक्स, और दूरी कितनी है? सौ। और यहाँ जो एक्स की वैल्यू है वो वाई से बड़ी ले लेते हैं हम, तो पाँच एक्स ये तय करेगा पाँच वाई माइनस पाँच वाई, क्योंकि जो पहली कार है वो दूसरी कार से दूरी ज़्यादा तय करेगी, कितनी? सौ, तभी तो मीट करेगी इसको। तो पाँच एक्स माइनस पाँच वाई बराबर हंड्रेड, इसको पाँच से भाग कर दो तो एक्स माइनस वाई बराबर ट्वेंटी, समीकरण नंबर एक। जब वो चलती हैं एक दूसरे के विपरीत दिशा में, यानी ये एक्स की दिशा है और वाई की दिशा ये, ठीक है। जब मिलती हैं वो एक घंटे में, इस मतलब कुछ दूरी ये चलेगी, कुछ ये चलेगी, कुल मिलाकर के वो सौ किलोमीटर की दूरी तय करेंगे, ठीक है। तो लिख दो द्वितीय शर्तानुसार one into x one into y is equal to hundred, यानी x plus y is equal to hundred. इन दोनों को हल कर लो, तो बहुत सिंपल इक्वेशन है। एक्स माइनस वाई बराबर ट्वेंटी है, ये पहली समीकरण, दोनों को जोड़ो, जोड़ने पर two x one twenty sixty, पहली चाल है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, और एक्स वैल्यू यहाँ पुट करोगे इक्वेशन नंबर वन में या टू में, जिसमें चाहो, sixty plus y is equal to hundred, और वाई मिलेगा hundred minus sixty forty kilometre per hour, ठीक है। अब इसमें एक क्वेश्चन और करते हैं हम, लास्ट क्वेश्चन है, एक आयत का क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है यदि उसकी लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाए, चौड़ाई तीन इकाई बढ़ा दी जाए। यदि हम लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दें तो क्षेत्रफल सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। तो आयत की विमाएँ ज्ञात करो। माना आयत की विमाएँ हैं ये, इसकी लंबाई एक्स है और चौड़ाई बराबर ये वाई, हम्म तो क्षेत्रफल क्या हुआ इसका, एक्स इंटू वाई, यानी एक्स वाई, लंबाई गुणा चौड़ाई था ना क्षेत्रफल। तो प्रथम सत्रानुसार क्या होगा, देखो यदि लंबाई पाँच इकाई कम कर दी तो नई लंबाई कितनी होगी, एक्स माइनस पाँच, और चौड़ाई क्या कर दी इन्होंने, तीन इकाई बढ़ा दी, वाई प्लस तीन, तो क्षेत्रफल कितना हुआ, एक्स माइनस पाँच इंटू वाई प्लस तीन। मगर ये क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम है, किससे, इस वाले क्षेत्रफल से। तो लिख दो जी प्रश्न अनुसार X y minus x minus five और y plus three is equal to नौ, है ना। तो सॉल्व करो इसको, यहाँ एक्स वाई आएगा, एक्स इंटू थ्री एक्स तो minus three x minus five into y minus five बाहर माइनस साइन तो plus five y minus five into three minus fifteen बाहर minus plus fifteen is equal to nine. ये कैंसिल हो गया। हम्म, तो minus three x plus five y is equal to nine minus fifteen minus six, equation number one. फिर क्या है जी, दूसरी शर्तानुसार, ये तो पहली, पहली कंडीशन है। सेकंड कंडीशन में क्या होगा, प्रश्नानुसार। फिर क्या किया हमने, लंबाई को तीन बढ़ाया और चौड़ाई को दो बढ़ा दें। हम्म, तो लंबाई क्या हो गई, एक्स प्लस तीन और चौड़ाई को बढ़ा दिया दो, यानी वाई प्लस दो। तो क्षेत्रफल क्या हुआ इसका, एक्स प्लस तीन इंटू वाई प्लस दो, और ये कितना सड़सठ ज़्यादा है पुराने वाले से, यानी इससे सड़सठ ज़्यादा है ये। तो minus x y is equal to sixty seven. अब इसको सिंप्लीफाई करो, ये x y plus two x plus three y और थ्री टू या सिक्स और minus x y is equal to sixty seven, x y से। तो ये बन गई second equation, two x plus three y is equal to sixty seven minus six sixty one. और एक समीकरण ये है minus three x plus five y is equal to minus six. इन दोनों को हल करना है तो क्या करें, एक्स के कोएफिशिएंट इक्वेट कर लेते हैं हम। देखो यहाँ टू एक्स है, यहाँ थ्री एक्स, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो, उसको टू से मल्टीप्लाई करो, इसको मल्टीप्लाई कर दो थ्री से और इसको टू से, पूरी इक्वेशन को। तो क्या मिलेगा यहाँ, सिक्स एक्स और nine y one eighty three, और यहाँ माइनस सिक्स एक्स और टेन वाई हो गया माइनस ट्वेल्व। दोनों को जोड़ दो, जोड़ दे पर कैंसिल हो गया, ये हो गया nineteen y is equal to one seven one. तो वाई क्या मिला, नाइनटीन नाइन जा उन्नीस निम्मा एक सौ इकहत्तर होता है नौ, वाई की वैल्यू नौ मिल गई। और वाई की वैल्यू नाइन रख दो, इसमें रख दो वाई की वैल्यू नाइन, तो two x plus three into nine is equal to sixty one, और टू एक्स मिल गया sixty one minus twenty seven, तो इलेवन माइनस सेवन फोर हो गया, फाइव माइनस टू थ्री, और एक्स मिल गया टू से डिवाइड करो सेवनटीन, मीटर। तो लंबाई इसकी सत्रह मीटर है, चौड़ाई नौ मीटर, ठीक है। इस तरह से ये इक्वेशन हमारी आज ख़त्म होती है एक्सरसाइज, और एक एक्सरसाइज में केवल बची है, अगली वही वीडियो में वो ख़त्म करेंगे, ठीक है। Thank you.